नमस्कार, Rajya Sabha TV में आपका स्वागत है। इस वक्त की हर ख़बर को लेकर हाजिर हैं हम आपके साथ, मैं हूं घनश्याम उपाध्याय। आज बुलेटिन में आपको बताएंगे उपराष्ट्रपति M Venkaiah Naidu ने भारत में बुजुर्गों की जनसंख्या और लिंग अनुपात विषय पर दो रिपोर्ट जारी की। इस मौके पर उन्होंने इन दोनों ही मुद्दों से जुड़े कई पहलुओं पर रोशनी डाली। साथ ही बात होगी स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के परिणामों की। सरकार द्वारा जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में इंदौर इस साल भी टॉप पर है, वहीं गुजरात का सूरत शहर दूसरे स्थान पर काबिज है। इसके साथ ही बात होगी कोविड 19 की। देश में कोरोना वायरस से संक्रमितों की संख्या 28 लाख के पार पहुंच गई है। वहीं इस बीमारी से ठीक होने वालों का आंकड़ा 21 लाख के करीब हो गया है, जिसके चलते रिकवरी रेट तिहत्तर दशमलव नौ एक फीसदी हो गया है। इसके अलावा देश और दुनिया की हर ख़बर पर रहेगी नजर। शुरुआत करते हैं बुलेटिन की अहम ख़बर के साथ। उपराष्ट्रपति M Venkaiah Naidu ने आज भारत में बुजुर्गों की जनसंख्या और लिंग अनुपात विषय पर दो रिपोर्ट जारी की। इस मौके पर उन्होंने बुजुर्गों के साथ दुर्व्यवहार को रोकने के लिए साझा प्रयास की जरूरत पर जोर दिया। साथ ही समाज में किसी भी प्रकार के लैंगिक भेदभाव को दूर करने के लिए मिलजुल कर काम करने की बात कही।
उपराष्ट्रपति M Venkaiah Naidu ने Indian Association of Parliamentarians on Population and Development यानी आईएपीपीडी के दो महत्वपूर्ण शोध रिपोर्ट जारी की। ये रिपोर्ट जन्म के समय भारत में लिंगानुपात की स्थिति और भारत में बुजुर्ग जनसंख्या पर शोध रिपोर्ट है। इस मौके पर उपराष्ट्रपति M Venkaiah Naidu ने आगाह किया कि जनसंख्या आकार बढ़ने के साथ विकास की चुनौतियों को हल करना अधिक कठिन हो जाएगा। 2036 तक भारत की आबादी एक सौ बावन करोड़ होने का अनुमान है, जो 2011 की तुलना में 25% ज्यादा है। शहरी आबादी 2011 में 31.8% से 2036 तक बढ़कर 38.2% होने का अनुमान है।
Families must plan their population. It's not the government alone, everybody should think about this issue. As the population size increases, developmental challenges become more and more. It's not that development has not taken place. Whatever you have, you share it, na? So you plan the family accordingly. And then move on. The delivery of basic services to reduce poverty, is also an important aspect.
उपराष्ट्रपति ने संयुक्त परिवार प्रणाली की व्यवस्था फिर से अमल में लाने का आह्वान करते हुए कहा कि हमारी परिवार प्रणाली को दूसरे देशों के लिए एक उदाहरण के रूप में काम करना चाहिए। उन्होंने कहा कि जब भी बुजुर्गों के साथ दुर्व्यवहार की खबरें देखता हूं, मन दुखी होता है। हमारी संस्कृति सदैव बड़ों का आदर सम्मान करना सिखाती है, यही हमारी सभ्यता है।
It should be remembered that we are a civilization that has always accorded respect for elderly. We have given the most esteem and also respect to our elders. Even Manusmriti, one of our ancient texts, has this statement. If one serves the elderly with devotion, he or she is blessed with a long life, sound education, fame and strength.
उपराष्ट्रपति ने लैंगिक आधार पर भेदभाव को लेकर भी चिंता जाहिर की। उन्होंने कहा कि हमें ऐसे समाज का निर्माण करना है जिसमें किसी भी प्रकार का लैंगिक भेदभाव ना हो। उन्होंने कहा कि बेटों को संस्कार देने चाहिए जिससे वो लड़कियों का सम्मान करना सीखें। एक अच्छा समाज बनाने की शुरुआत यहीं से होगी।
I should suggest that, uh, there should be wider debate on these issues, and, uh, the public representatives must focus more. Madam was explaining about number of questions and subject asked by members, area of interest and all. These issues, they are very much important. One is 50% of the population, other is 20% of the population. Proportional concern is not being shown for whatever reason it is. So I suggest that there should be wider discussion and wider dissemination of this information.
उपराष्ट्रपति ने कहा कि विकास से जुड़ी चुनौतियों से निपटने के लिए राजनीतिक दलों और जनप्रतिनिधियों को इन मुद्दों पर खास ध्यान देते हुए लोगों को शिक्षित करने की जरूरत है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Bharat में जन्म के समय लिंगानुपात की स्थिति और भारत में बुजुर्गों की जनसंख्या पर Indian Association of Parliamentarians on Population and Development यानी IAPPD की शोध रिपोर्ट उपराष्ट्रपति M Venkaiah Naidu ने जारी की है। जन्म के समय लिंगानुपात की स्थिति पर रिपोर्ट के मुताबिक भारत में जन्म के समय लिंगानुपात वर्तमान में 889 है। ये 2017 के आंकड़े हैं। वहीं प्राकृतिक या जैविक जन्म के समय लिंगानुपात प्रति 1000 पुरुष पर 907 महिलाएं हैं। रिपोर्ट के मुताबिक जन्म के समय लड़कियों के कम पैदा होने से आबादी में भी ये अंतर बढ़ता जाता है। 2001 से 2017 के बीच यानी भारत में जन्म के समय लिंगानुपात में कोई बदलाव नहीं हुआ है। 19 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में इस अवधि में जन्म के समय लिंगानुपात में बढ़ोतरी का रुख रहा है। इनमें बिहार, गुजरात, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम और सिक्किम राज्य शामिल हैं।
दस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में जन्म के समय लिंगानुपात में कोई बदलाव नहीं हुआ है। इनमें आंध्र प्रदेश, असम, छत्तीसगढ़, गोवा, कर्नाटक शामिल हैं। वहीं जन्म के समय लिंगानुपात में गिरावट वाले राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश में ओडिशा, तमिलनाडु, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा और पुडुचेरी शामिल हैं। भारत में बुजुर्गों की जनसंख्या पर Indian Association of Parliamentarians on Population and Development की रिपोर्ट में कहा गया कि 60 साल से ज्यादा उम्र के लोगों की आबादी सामान्य जनसंख्या की तुलना में तेजी से बढ़ रही है। इससे पता चलता है कि जीवन प्रत्याशा में बढ़ोतरी हुई है। हालांकि इन बुजुर्गों के स्वास्थ्य, आर्थिक स्थिति और समाज में बेहतर सम्मान को लेकर चिंताएं भी जुड़ी हुई हैं। महिला बुजुर्गों की संख्या पुरुष बुजुर्गों की संख्या से ज्यादा है। महिला बुजुर्गों की आर्थिक जरूरतों को पूरा करने पर ध्यान केंद्रित किए जाने की जरूरत है। रिपोर्ट में कहा गया कि सरकार अपनी नीतियों और कार्यक्रम में बुजुर्गों की जरूरतों का भरपूर ख्याल रखने की कोशिश कर रही है। हालांकि बेहतर नतीजे के लिए इन कार्यक्रमों को लागू करने वाले अधिकारियों को ज्यादा संवेदनशील होने की जरूरत है ताकि इन कार्यक्रमों और नीतियों को प्रभावी तरीके से लागू किया जा सके। भारत सरकार ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के परिणामों की घोषणा कर दी है। सरकार द्वारा जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में इंदौर इस साल भी टॉप पर है। वहीं गुजरात का सूरत शहर दूसरे स्थान पर काबिज है। इंदौर पिछले तीन साल से टॉप पर था और ये उसका लगातार चौथा साल है। केंद्रीय आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा आयोजित स्वच्छ महोत्सव कार्यक्रम में कुल एक सौ उनतीस शहरों को पुरस्कार प्रदान किए गए।
स्वच्छता सर्वेक्षण के पांचवें संस्करण स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के परिणामों की घोषणा गुरुवार को की गई। लगातार चौथी बार इंदौर को देश के सबसे साफ शहर का खिताब मिला। इससे पहले इंदौर 2017, 2018 और 2019 में भी शीर्ष स्थान पर रहा। वहीं दूसरे स्थान पर गुजरात का सूरत और तीसरे पर महाराष्ट्र का नवी मुंबई है। पहले संस्करण में सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार कर्नाटक के मैसूर ने हासिल किया था। इस दौरान साफ सफाई को लेकर बेहतर प्रदर्शन करने वाले शहरों को पुरस्कृत भी किया गया।
One of the unanticipated and solid offtake and results of this scheme is that not only because people will become healthier, there'll be sanitation, it'll help you fight your degradation of the environment better, but it has a direct impact on the property price and evaluation of where you live.
स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में चौथे नंबर पर विजयवाड़ा, पांचवें पर अहमदाबाद, छठे पर राजकोट, सातवें पर भोपाल, आठवें पर चंडीगढ़, नौवें पर विशाखापत्तनम और दसवें पर वडोदरा रहा। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में जालंधर कैंट को सबसे स्वच्छ छावनी घोषित किया गया। वहीं वाराणसी को गंगा नदी के किनारे बसा सबसे साफ शहर का खिताब मिला।
एक लाख से ज्यादा आबादी वाले सबसे स्वच्छ शहर का खिताब शाहजहांपुर को मिला, जबकि एक लाख से कम आबादी वाले शहरों की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ शहर का खिताब उत्तराखंड के नंदप्रयाग को मिला। सर्वेक्षण में 100 से ज्यादा शहरों वाले राज्य में सबसे साफ राज्य छत्तीसगढ़ और 100 से कम शहरों वाले राज्य में सबसे साफ राज्य झारखंड को घोषित किया गया।
We have now gone from ODF to ODF plus. We have gone to ODF plus plus. We are now into other areas like fecal sludge management. Then the Prime Minister last year introduced um, a systematic circumscribing, reducing and ultimately elimination of the use of single-use plastics.
स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 का कार्य 28 दिन में पूरा किया गया है। स्वच्छता ऐप पर 1.7 करोड़ नागरिकों ने रजिस्ट्रेशन कराया, जबकि सोशल मीडिया पर 11 करोड़ से ज्यादा बार इसे देखा गया। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 दुनिया का सबसे बड़ा स्वच्छता सर्वेक्षण है, जिसमें कुल 4,242 शहरों, बासठ छावनी बोर्ड और गंगा नदी के किनारे स्थित बयानवे शहरों के सर्वेक्षण में एक करोड़ सत्तासी लाख लोगों ने हिस्सा लिया। जनवरी 2016 में पहली बार नागरिकों की व्यापक स्तर पर भागीदारी के मकसद से सरकार ने स्वच्छ सर्वेक्षण की शुरुआत की थी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के परिणामों की घोषणा के बाद उपराष्ट्रपति M Venkaiah Naidu ने ट्वीट कर बधाई दी है। उपराष्ट्रपति ने अपने ट्वीट में लिखा कि स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में लगातार चौथे वर्ष भी प्रथम स्थान प्राप्त करने के लिए इंदौर के नागरिकों का हार्दिक अभिनंदन। सूरत और नवी मुंबई द्वारा क्रमशः दूसरा और तीसरा स्थान हासिल करने के लिए स्थानीय नागरिकों को हार्दिक बधाई। उपराष्ट्रपति M Venkaiah Naidu ने ट्वीट किया कि हर्ष का विषय है कि आंध्र प्रदेश के तीन शहर विजयवाड़ा, तिरुपति तथा विशाखापत्तनम देश के 10 सबसे स्वच्छ शहरों में शामिल हैं। उपराष्ट्रपति ने अपने ट्वीट में देश भर से सभी स्वच्छता योद्धाओं को उनके अथक प्रयासों के लिए बधाई दी। उन्होंने उम्मीद जताई कि सबसे स्वच्छ शहरों की कार्य पद्धतियों को अन्य शहरों द्वारा भी स्वच्छ, स्वस्थ, शिक्षित, सशक्त और आत्मनिर्भर बनने के लिए अपनाया जाएगा। संसद की कोयला और इस्पात संबंधी स्थायी समिति ने आज एक अहम बैठक की। इस दौरान भारत में एल्यूमीनियम और कॉपर उद्योगों पर विस्तार से चर्चा की गई। संसदीय सौंध में आयोजित समिति की चौथी बैठक करीब दो घंटे चली। सांसद राकेश सिंह की अध्यक्षता वाली इस समिति के समक्ष खान मंत्रालय के सचिव अनिल कुमार जैन ने प्रस्तुति दी और एल्यूमीनियम और कॉपर उद्योगों के संबंध में जानकारी दी। कोयला और इस्पात संबंधी स्थायी समिति की इसी महीने में ये तीसरी बैठक थी। समिति की पिछली दो बैठकों में कोयला उत्पादन में आत्मनिर्भरता और लौह अयस्क खदानों के मुद्दे पर चर्चा की गई थी। संबंधित अधिकारियों से विचार विमर्श कर समिति ने इन उद्योगों की राह में अड़चनों और निदान पर भी चर्चा की।
Bureau report, Rajya Sabha TV. संसद की पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस संबंधी स्थायी समिति ने आज पेट्रोलियम उत्पादों के मूल्य निर्धारण और अन्य मुद्दों पर विस्तार से चर्चा की। सांसद रमेश बिधूड़ी की अध्यक्षता वाली ये समिति तेल कंपनियों द्वारा पेट्रोलियम उत्पादों का मूल्य निर्धारण, मार्केटिंग और आपूर्ति विषय पर पड़ताल कर रही है। समिति ने संसद भवन परिसर में हुई अपनी तेरहवीं बैठक में करीब दो घंटा चालीस मिनट तक इस विषय पर संबंधित अधिकारियों संग विचार विमर्श किया। बैठक में पेट्रोलियम सचिव तरुण कपूर ने प्रस्तुति दी और सदस्यों के उठाए गए प्रश्नों का निदान किया। बैठक में 18 सदस्यों की मौजूदगी रही। इसमें Rajya Sabha सदस्य चौधरी सुखराम सिंह यादव, ए विजय कुमार, ओम प्रकाश माथुर, कनक मेदला, रविंद्र कुमार और कांता करदम मौजूद रहे। समिति कई विषयों की पड़ताल कर रही है, जिसमें काफी अहम विषय है। कोरोना संकट के चलते 17 मार्च के बाद से समिति की बैठकें नहीं हो पा रही थी, लेकिन 7 जुलाई से बैठकें दोबारा आरंभ होने के बाद से समिति ने आज चौथी बैठक की। Bureau report, Rajya Sabha TV. Uttar Pradesh विधानसभा के मानसून सत्र की आज से शुरुआत हो गई। इस दौरान सदन के बाहर और भीतर सदस्यों ने कोविड 19 से जुड़े दिशा निर्देशों का पालन किया। मानसून सत्र की कार्यवाही तीन दिन चलेगी।
उत्तर प्रदेश विधानमंडल का मानसून सत्र गुरुवार से शुरू हो गया। पहले दिन की कार्यवाही के दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सदन में भाषण दिया। उन्होंने पूर्वी लद्दाख में भारतीय चीन सेना के जवानों के बीच हुए हिंसक संघर्ष के दौरान शहीद हुए भारतीय सैनिकों को श्रद्धांजलि दी। कोरोना महामारी के चलते मानसून सत्र के पहले दिन सदन का नजारा काफी बदला हुआ दिखाई दिया। कार्यवाही के दौरान सभी सदस्य और विधानसभा कर्मी मास्क पहने रहे। बैठने की व्यवस्था भी सोशल डिस्टेंसिंग के मानदंड को ध्यान में रखते हुए की गई। सदन में एक सीट पर एक ही विधायक को बैठाया गया। कुछ सदस्यों के बैठने की व्यवस्था आगंतुक गैलरी में की गई थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोरोना की स्थिति पर भी बात की।
इस संकट काल में ने देश के समक्ष कई चुनौतियों को उत्पन्न किया है। इन चुनौतियों के बीच हमारे कोरोना वॉरियर्स, जिनमें चिकित्सक, चिकित्साकर्मी, पुलिस, सफाई कर्मी तथा विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े हुए कर्मियों ने अपना जीवन जोखिम में डालकर देशवासियों की सुरक्षा और उनकी सुविधा में पूरी तत्परता के साथ कार्य किया है।
पत्रकारों को भी सदन की कार्यवाही के दौरान दूर रखा गया। प्रदेश सरकार ने मीडिया कर्मियों के लिए बुधवार को इस बारे में परामर्श जारी किया था। राज्य सरकार ने कहा था कि सत्र की कार्यवाही की कवरेज के लिए आने वाले पत्रकारों को कोरोना जांच कराना अनिवार्य है और उन्हें प्रेस गैलरी में नहीं बैठने दिया जाएगा। लेकिन सभी पत्रकार तिलक हॉल में बैठ सकेंगे, जहां से वो कार्यवाही का सीधा प्रसारण देख सकेंगे। सदन की कार्यवाही के पहले दिन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ समेत सभी सदस्यों ने श्रीमती कमल रानी वरुण, चेतन चौहान, वीरेंद्र सिंह सिरोही और पारसनाथ यादव को श्रद्धांजलि दी। इनमें से दो सदस्य रहे मंत्रियों को कोविड 19 के चलते पिछले हफ्ते ही अपनी जान गंवानी पड़ी। उत्तर प्रदेश विधानसभा की पूर्व सदस्य और मध्य प्रदेश के राज्यपाल रहे लालजी टंडन के निधन पर भी सदन में शोक व्यक्त किया गया। Bureau report, Rajya Sabha TV.
चीन के साथ लद्दाख में सीमा को लेकर चल रहे तनावों के बीच देश के टॉप नौसेना कमांडर्स का राजधानी दिल्ली में एक सम्मेलन आयोजित किया गया। आज सम्मेलन का दूसरा दिन है। 19 अगस्त से ये तीन दिवसीय सम्मेलन शुरू किया गया। सम्मेलन का मुख्य जोर भारतीय नौसेना की तैयारियों के साथ साथ हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत की सुरक्षा हितों से संबंधित मुद्दों की समीक्षा की जाएगी। साथ ही नौसेना के कमांडर सेना के तीनों अंगों के बीच तालमेल सुनिश्चित करने, चीन के साथ सीमा विवाद और कोविड 19 जैसी अभूतपूर्व चुनौतियों से निपटने पर विचार विमर्श किया जाएगा। भारतीय अंतरिक्ष विभाग द्वारा अंतरिक्ष क्षेत्र में भारत की क्षमता का विस्तार विषय पर आयोजित एक वेबिनार का आयोजन किया गया। वेबिनार में इसरो के अलावा उद्योग और शिक्षा जगत के प्रमुख हस्तियों को शामिल किया गया। इस दौरान अंतरिक्ष में भारत की भूमिका और अवसर के साथ ही औद्योगिक संवर्धन और उपयोग प्रक्रियाओं पर चर्चा हुई।
अंतरिक्ष के क्षेत्र में भारत की क्षमता का विस्तार विषय पर आयोजित वेबिनार में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष डॉक्टर के सिवन ने कहा कि देश के अंतरिक्ष सुधारों का उद्देश्य इसरो का निजीकरण करना नहीं है, बल्कि अंतरिक्ष अनुसंधान और विकास के साथ ही क्षमता निर्माण और निजी क्षेत्र की भागीदारी को सुनिश्चित करना है। उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा संचार उपग्रहों के आयात पर प्रतिबंध लगाने का निर्णय निजी क्षेत्र के लिए बहुत बड़ा अवसर है।
Again, again, I am repeating, it is not the privatization of ISRO. In fact, the whole mechanism, the whole aim of the system is enabling the private people to carry out the space activity which otherwise being done by ISRO. It is not privatization of ISRO. And in fact, that the activities of ISRO are going to increase with the time, and ISRO will be able to better utilize its resources in taking up the developmental as well as capacity building activities of the government of India rather than the routine production activity.
Think of what incentives and rights need to be given and how they are to be protected.
webinar में उद्योग जगत का प्रतिनिधित्व करते हुए Mahindra समूह के अध्यक्ष आनंद महिंद्रा ने कहा कि अंतरिक्ष के क्षेत्र में भारत की क्षमता का विस्तार करने के लिए सार्वजनिक निजी साझेदारी मॉडल अपनाने की जरूरत है। आनंद महिंद्रा ने सरकार से आग्रह किया कि इसके लिए ऐसी संरचनाएं और नीतियां बनाई जाएं जो पहले नहीं थीं।
Think of creating structures and systems that have never existed before. Think differently about achieving the goal, whether you're a public or a private player. Think of what support you might require from the law, from financial institutions, from regulators, from academia to make these structures work. Think of what incentives and rights need to be given and how they are to be protected. And let's make it part of our work to think about how to produce the next generation of problem solvers like Narasimhan.
Let's think beyond existing paradigms, and I think the answers will emerge.
ISRO के वैज्ञानिक सचिव डॉक्टर आर उमा महेश्वरन ने कहा कि अंतरिक्ष गतिविधियां विधेयक प्रधानमंत्री कार्यालय को प्रस्तुत किया गया है और अंतर मंत्रालयी परामर्श के बाद केंद्रीय मंत्रिमंडल इस पर निर्णय लेगा। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Bharat Bangladesh के बीच कोविड 19 महामारी से निपटने और महामारी के बाद अर्थव्यवस्था को फिर से खड़ा करने को लेकर उच्च स्तर की बातचीत हुई है। इसके लिए भारत के विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने ढाका का दौरा कर प्रधानमंत्री शेख हसीना से मुलाकात की। इस मुलाकात में प्रधानमंत्री शेख हसीना ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की तरफ से बांग्लादेश की ओर उठाए गए सहायता के हाथ के लिए खुशी जाहिर की। इस मुलाकात में कोविड 19 की वैक्सीन, उपचार के अलावा विकास में साझेदारी और कनेक्टिविटी बढ़ाने जैसे मुद्दों पर भी चर्चा की गई। साथ ही ये भी तय किया गया कि दोनों देशों की साझेदारी से चलाई जा रही परियोजनाओं पर निगाह रखने के लिए एक उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया जाए। भारत और चीन ने आपसी रिश्तों में विकास के लिए सीमा पर शांति बनाने के लिए सहमति जताई है। ये सहमति डब्ल्यूएमसीसी की बैठक के बाद बनी, जिसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दोनों देशों के अधिकारियों ने शिरकत की। सीमा मुद्दों पर डब्ल्यूएमसीसी की ये 18वीं बैठक थी। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता के मुताबिक इस बैठक में सीमा पर तनाव को कम करने के मुद्दे पर खुलकर और गहराई से बातचीत की गई। बाद में दोनों ही पक्ष इस बात पर राजी थे कि पश्चिमी सेक्टर में वास्तविक नियंत्रण रेखा से सैनिकों को पूरी तरह हटाने को लेकर काम जारी रहेगा। और अब बात करते हैं कोरोना अपडेट की। देश में कोरोना वायरस से संक्रमितों की संख्या 28 लाख के पार पहुंच गई। वहीं इस बीमारी से ठीक होने वालों का आंकड़ा 21 लाख के करीब हो गया है, जिसके चलते रिकवरी रेट तिहत्तर दशमलव नौ एक फीसदी हो गया। देश में सक्रिय केस से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या का अंतर 14 लाख से अधिक हो गया। इधर बीते एक दिन में देश में रिकॉर्ड 9 लाख से अधिक कोरोना के टेस्ट किए गए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से गुरुवार को जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में देश में रिकॉर्ड उनहत्तर हजार छह सौ बावन नए केस आए हैं। अब तक देश में अट्ठाईस लाख छत्तीस हजार नौ सौ पच्चीस कोरोना के मामले सामने आ चुके हैं। वहीं बीते एक दिन में अट्ठावन हजार सात सौ चौरानवे मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। अब तक करीब 21 लाख मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं छह लाख छियासी हजार तीन सौ पिचानवे सक्रिय मामले हैं। वहीं पिछले 24 घंटे में 977 लोगों की मौत हुई है, जिसके बाद इस बीमारी से मरने वालों की संख्या तिरपन हजार आठ सौ छियासठ हो गई है। देश में कोरोना से मरने वालों की दर एक दशमलव नौ शून्य फीसदी है। बुधवार को 9 लाख से ज्यादा कोरोना के टेस्ट किए गए, जो अब तक एक दिन में किए गए परीक्षण में सबसे अधिक है। अब तक तीन करोड़ छब्बीस लाख इकसठ हजार दो सौ बावन टेस्ट किए जा चुके हैं और पॉजिटिविटी रेट सात दशमलव पाँच सात फीसदी है।
अगस्त महीने के शुरू के 10 दिन और बीते 10 दिन की तुलना करें तो 1 से 10 अगस्त के बीच पाँच लाख छिहत्तर हजार से अधिक नए केस सामने आए थे। वहीं 11 से 20 अगस्त के बीच छह लाख इक्कीस हजार आठ सौ इक्यावन नए मामले सामने आए, जो साढ़े पैंतालीस हजार ज़्यादा हैं और इसमें सात दशमलव नौ दो फीसदी की बढ़त हुई। इसी तरह सक्रिय मामलों की बात करें तो अगस्त महीने के शुरू के 10 दिन में नवासी हज़ार छः सौ सत्ताईस सक्रिय मामले आए। वहीं बीते 10 दिन में इसमें कमी आई और ये करीब साढ़े इक्यावन हज़ार के करीब दर्ज किए गए, जो करीब अड़तीस हज़ार कम था और प्रतिशत में ये बयालीस दशमलव छः शून्य फीसदी रहा। स्वस्थ हुए लोगों की बात करें तो 1 से 10 अगस्त के बीच करीब चार लाख अठहत्तर हजार लोग ठीक हुए। वहीं बीते 10 दिनों में पाँच लाख इकसठ हजार के करीब लोग इलाज के बाद ठीक हुए, जो करीबन तिरासी हजार अधिक है। अगस्त के शुरू में 10 दिन में आठ हज़ार छह सौ उनतालीस लोगों की मौत हुई। वहीं 11 से 20 अगस्त के बीच 9,480 लोगों की जान इस बीमारी से गई। इस दौरान हुए टेस्ट की बात करें तो अगस्त के शुरुआत में सत्तावन लाख पचास हजार से ज़्यादा टेस्ट किए गए। वहीं बीते 10 दिनों में अस्सी लाख सतहत्तर हजार से ज़्यादा टेस्ट हुए, जो कि तेईस लाख सत्ताईस हजार ज़्यादा है, यानी इस अवधि में चालीस दशमलव चार सात फीसदी ज़्यादा टेस्ट हुए। Bureau report, Rajya Sabha TV. Covid 19 महामारी के बाद पढ़ाई के तरीके बदल गए हैं। आज छात्र ऑनलाइन जैसे माध्यमों से अपनी पढ़ाई पूरी करने को मजबूर हैं। ऑनलाइन पढ़ाई के कुछ फायदे हैं तो कुछ नुकसान भी हैं। नुकसानों को कम कर ऑनलाइन पढ़ाई की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए शिक्षा मंत्रालय के निर्देश पर एनसीईआरटी ने लर्निंग एनहेंसमेंट गाइडलाइन जारी की है। इन दिशा निर्देशों में सरकारों से लेकर शिक्षकों और माँ-बाप की भी जिम्मेदारी तय की गई है।
कोविड 19 महामारी के चलते बच्चे आज घरों में बंद हैं। उनका बाहर खेलना बंद है, उनके दोस्त उनसे दूर हैं, स्कूल बंद हैं, पढ़ाई हो रही है वो भी ऑनलाइन। अगर खेलने का मन है तो अक्सर गेम्स भी ऑनलाइन ही हैं। कुल मिलाकर कहें तो वर्तमान परिस्थिति ने बच्चों के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पर बुरी तरह असर डाला है। एनसीईआरटी के दिशा निर्देशों में कोशिश की गई है कि बच्चों की पढ़ाई तो जारी रहे ही, साथ ही वो मानसिक और भावनात्मक रूप से भी स्वस्थ रहें। इस प्रयास में बच्चों की जिम्मेदारी सिर्फ माँ-बाप या शिक्षक पर नहीं है। रिपोर्ट में बाकायदा जिम्मेदारियों का वितरण किया गया है। एनसीईआरटी की इस रिपोर्ट में इस बात को माना गया है कि भारत में करीब 27% बच्चों के पास ऑनलाइन शिक्षा लेने के लिए मोबाइल फोन, लैपटॉप या कंप्यूटर्स नहीं हैं। इसलिए परिस्थितियों को देखते हुए सभी के लिए तीन मॉडल तैयार किए गए हैं। ऑनलाइन पढ़ाई के लिए 14 जुलाई को जारी गाइडलाइन का पालन जरूरी बनाया गया है। इन दिशा निर्देशों के पालन के लिए राज्य सरकारों या केंद्र शासित प्रदेशों, State Council of Educational Research and Training, शिक्षकों और स्कूल के प्रधानाध्यापकों की जिम्मेदारियां तय की गई हैं।
ऑनलाइन क्लासेस की अवधि कम है, जिससे छात्रों के पास ज्यादा समय बचेगा। इसलिए शिक्षकों को जिम्मेदारी दी गई है कि इस बचे समय के सही इस्तेमाल के लिए छात्रों को रचनात्मक कार्य करने के लिए प्रेरित करें। याद रखें कि ये कार्य घर में मौजूद संसाधनों से किए जा सकते हों। शिक्षकों को ऑनलाइन, रेडियो या टेलीविजन के माध्यम से टीचिंग की तकनीक सीखनी होगी। छात्रों का मूल्यांकन पहले के मुकाबले कम अवधि में लेकिन ज्यादा साधारण तरीके से किया जाए। लॉकडाउन के दौरान शिक्षक विशेष रूप से सक्षम छात्रों से संपर्क स्थापित करें और छात्र और उनके माँ-बाप को विश्वास मिले। स्कूल के प्रधान अध्यापकों को तय करना होगा कि दिशा निर्देशों का पालन करते वक्त छात्रों को परेशानियों का सामना ना करना पड़े। अगर ऐसा है तो दिशा निर्देशों के पालन के लिए अपना अलग तंत्र बना सकते हैं। कठिन चैप्टर्स को तभी पढ़ाया जाए जब छात्र और शिक्षक आमने सामने हो सकें। होमवर्क देते समय ध्यान रखा जाए कि वो कक्षा में पढ़ाए गए विषय के बारे में हो और अगर छात्र को कोई कठिनाई आती है तो वो शिक्षक से आमने सामने पूछ सकें। रिपोर्ट में माँ-बाप के लिए भी जिम्मेदारियां तय की गई हैं, जैसे किताबें लेना, पाठ्यक्रम के बारे में जानकारी रखना, छात्र की गतिविधियों और उसकी प्रगति पर नजर रखना, बच्चों को घर के छोटे-मोटे काम में भाग लेने के लिए प्रेरित करना, उनमें रचनात्मक और कलात्मक गतिविधियों का विकास, बच्चों की बेहतर सेहत के लिए उन्हें योग और दूसरी शारीरिक गतिविधियों के लिए प्रेरित करना माँ-बाप की जिम्मेदारियां होंगी। इसके अलावा इस रिपोर्ट में लॉकडाउन के बाद स्कूल खुलने पर विभिन्न संस्थाओं की क्या भूमिका होगी, इस पर भी दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की आज छिहत्तरवीं जयंती है। इस मौके पर संसद के केंद्रीय कक्ष में उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, Rajya Sabha में नेता प्रतिपक्ष गुलाम नबी आजाद और लोक लेखा समिति के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी समेत कई नेताओं ने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित की। इनके अलावा कई सांसदों और पूर्व सांसदों ने भी पूर्व प्रधानमंत्री को श्रद्धा सुमन अर्पित किए। वहीं Rajya Sabha के महासचिव देश दीपक वर्मा और लोकसभा की महासचिव स्नेहलता श्रीवास्तव ने भी पुष्पांजलि अर्पित की। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने ट्वीट कर पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को श्रद्धांजलि दी। ट्वीट में उन्होंने कहा कि भूतपूर्व प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी जी की जन्म जयंती के अवसर पर उनकी स्मृति को प्रणाम करता हूं। सूचना क्रांति के क्षेत्र में आपका योगदान सदैव याद किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने भी पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित की। प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया, पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी की जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने अपने पिता और पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की समाधि पर जाकर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किए। Bureau report, Rajya Sabha TV. और अब बात दुनिया के सबसे घातक कीटों में से एक कीट मच्छर की। हर साल 20 अगस्त को विश्व मच्छर दिवस मनाया जाता है। ये दिवस ब्रिटिश चिकित्सक सर रोनाल्ड रॉस की स्मृति में मनाया जाता है।
मच्छर, जी हाँ, दुनिया के सबसे घातक कीटों में से एक कीट मच्छर का छोटा सा डंक बड़ा खतरा पैदा कर सकता है। यहाँ तक कि ये इंसान की जान का दुश्मन तक बन जाता है, क्योंकि इसमें मनुष्यों के भीतर रोग प्रसारित और रोग संचारित करने की क्षमता होती है। मच्छर की वजह से दुनिया में हर साल लाखों लोगों की मौत हो जाती है। खासकर बारिश के मौसम में मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया जैसी अनेक बीमारियों के होने का खतरा रहता है। ऐसे में सतर्क रहने, आसपास पानी ना जमा होने देने के साथ साफ सफाई पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। ब्रिटिश चिकित्सक सर रोनाल्ड रॉस ने वर्ष उन्नीस में ये खोज की थी कि मनुष्य में मलेरिया के संचरण के लिए मादा मच्छर उत्तरदायी है। लंदन स्कूल ऑफ हाइजीन और ट्रॉपिकल मेडिसिन ने विश्व मच्छर दिवस मनाने की शुरुआत 1930 में की थी। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की एक रिपोर्ट बताती है कि वर्ष 2050 तक जलवायु परिवर्तन की वजह से विश्व की लगभग आधी आबादी मच्छर जनित रोगों की चपेट में आ जाएगी, जो कि एक बड़ा खतरा है। ऐसे में खुद जागरूक रहने के साथ दूसरों को भी जागरूक करने की जरूरत है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
इन तमाम खबरों के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और देखते रहें Rajya Sabha TV. नमस्कार।